नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today channel पर हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है, वही जानकारी दी जाती है जो पूर्णतः सही और सटीक होती है। आज है 30 दिसंबर, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात करेंगे टॉप न्यूज़ के बारे में। जैसा कि आप थंबनेल पर देख रहे होंगे कौन कौन सी खबरें आज आपको मिलने वाली है। अगर आपको विस्तार से जानना है, पूरी बातों को समझना है तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आपको किसी भी सरकारी नौकरी के लिए तैयारी करनी है, आप भर्ती परीक्षा में सफल होना चाहते हैं, कम पैसे में बेहतर तैयारी करें, तो आपके लिए ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म मैं बताने जा रहा हूं। उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप कम से कम पैसे में दो साल बेहतर तैयारी कर पाएंगे। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ऊपर लिखा हुआ है टेक्स्ट बुक, नीचे लिखा हुआ है एंड ऑफ ईयर। देखिए एंड ऑफ ईयर का सेल लगा हुआ है, यानी कि इसी महीने आप इसका लाभ ले पाएंगे। अगले महीने से इसका प्राइस बढ़ जाएगा, यानी कि नए साल पर इसका प्राइस बढ़ के ग्यारह सौ निन्यानवे या पंद्रह सौ निन्यानवे हो जाएगा। अभी दो सौ उनहत्तर रुपये है। अगर आप इसे परचेज कर लेंगे तो दो साल तक आप बेहतर तैयारी कर पाएंगे। अगर आप लकी विनर बनते हैं तो आपको एक कार भी जीतने का मौका मिलेगा। साथ साथ मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ क्या क्या इसमें मिलेगा आपको। दो साल तैयारी आप 650 भर्ती परीक्षाओं की कर पाएंगे। 650 भर्ती परीक्षाओं की तैयारी दो साल तक आप कर पाएंगे मात्र दो सौ उनहत्तर रुपये में। सत्तावन हज़ार प्लस मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, सत्रह हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर का पेपर देखने को मिलेगा, बारह भाषाओं में देखने को मिलेगा। और मैं आपको यह भी बता दूं, इक्कीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट अब तक इसे परचेज कर चुके हैं और बीस लाख, अ, दो लाख से ज़्यादा की सरकारी नौकरी लग चुकी है। तो अभी जाइए इसे परचेज कर ले। परचेज जब भी करें तो RCN coupon code का यूज करेंगे। RCN coupon code का यूज अगर आप नहीं करेंगे तो आपको चार सौ निन्यानवे रुपये में अभी यह मिलेगा आपको, और आगे चल के यह ग्यारह सौ निन्यानवे और पंद्रह सौ निन्यानवे मिलेगा। अगर आप RCN coupon code का यूज करेंगे तो आपको दो सौ उनहत्तर रुपये में दो साल तैयारी करने के लिए मिल जाएगा। तो अभी जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करिए और अपनी तैयारी को धार दीजिए और सरकारी नौकरी पाइए। और जिस जिसने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है वह अपने जीवन में सफल है, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हमेशा सही जानकारी दी जाती है। यहाँ पर मैं एक कमेंट दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ जय हिंद सर, मैं आपके चैनल पर पूरा भरोसा करता हूँ, क्योंकि आपके चैनल के माध्यम से सही जानकारी देने के कारण ही आज मैं यूपी पुलिस में नियुक्त हूँ। ऐसे बहुत से लोग हैं जो टीजीटी पीईटी में सेलेक्ट हुए हैं, जो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, पुरानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में सेलेक्ट हुए हैं, एलडी के शिक्षक भर्ती में सेलेक्ट हुए हैं। तो जो मैं बताता हूँ ध्यान से सुनते हैं।
उस वीडियो में उनको बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं और भर्ती परीक्षाओं से रिलेटेड जो भी खबर देता हूँ सबसे पहले सटीक देता हूँ, वही खबर देता हूँ जो पूर्ण सत्य होता है। इन्होंने कहा है, आगे भी तैयारी करता हूँ, आपके द्वारा जो भी वीडियो अपलोड की जाती है मैं ज़रूर देखता हूँ, दिल से शुक्रिया, मेरा रिप्लाई ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, यही प्यार दुलार है जिसके कारण यह चैनल टिका हुआ है। कम सब्सक्राइबर भले हैं लेकिन यूनिक हैं। जिसके 10 लाख सब्सक्राइबर हैं उसके व्यू जो है 2000, 3000, 5000 आते हैं। हमारे बासठ हज़ार केवल हैं, तब भी देखने वाले 4-5 हज़ार मेरे हैं। तो आप आकलन कर सकते हैं कि विभिन्न भर्ती परीक्षाओं के होते हुए भी इस चैनल को पूरा देखा जाता है। पहली खबर के बारे में बात करेंगे। पहली खबर है कि 31 जनवरी से शुरू होगी दरोगा की ट्रेनिंग, फॉरेंसिक में निपुण होगा नया बैच। डीजी प्रशिक्षण बोले, शासन के आदेश पर उप निरीक्षक के नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर भर्ती की गई। ट्रेनिंग में साइबर पर किया जाएगा सबसे ज़्यादा फोकस। और मैं आपको बताना चाहता हूं, इस भर्ती पर बहुत ज़्यादा आरोप लगे हैं। पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में ठेका लिया गया था, ऐसा भी आरोप लगा गया, लगाया गया है। अब इसमें कितनी सत्यता, अगर इसकी जांच हो जाए तो एक से एक चयनित अभ्यर्थी धरे जाएंगे। तो क्या इसकी जांच होगी? क्या आपको लगता है? मुझे तो अब नहीं लगता है, क्योंकि अब ये फाइनल होने वाला है और उत्तर प्रदेश में भर्तियां फाइनल हो जाती हैं। राजस्थान में पेपर लीक हुआ तो री एग्जाम, बिहार में भी एसएससी का पेपर लीक हुआ उसका भी री एग्जाम होगा, देखिएगा। लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं होता है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगली अपडेट है ईसी के द्वारा बनाई गई एक EVM machine को लेकर। देखिए, देश में अब कहीं से भी वोटर कर सकेंगे मतदान। जब मतदान केंद्र पर जाकर वोट देने पर विश्वास नहीं रहता है कि EVM का वोट कहाँ जा रहा है, किस पार्टी को जा रहा है, और सभी लोग आरोप लगाते हैं कि EVM में गड़बड़ी है, तो भैया बाहर से रिमोट दबाने से वोट पड़ेगा तो बताइए वोट कहाँ जाएगा। तो क्या इस पर सभी को विश्वास हो पाएगा? आखिरकार EVM को बैन करने के बजाय EVM में नई टेक्नोलॉजी जोड़ना किस तरफ इशारा करता है? मैं आपको बता दूं, चुनाव आयोग ने घर से दूर रहने वाले वोटर्स के लिए रिमोट वोटिंग मशीन तैयार कर लिया है। आयोग ने गुरुवार को इसकी घोषणा की। आपको बता दें कि रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि EVM की मदद से अब घर से दूर किसी दूसरे शहर और राज्य में रहने वाले व्यक्ति वोट दे पाएंगे। चाहे विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा चुनाव हो, वोट देना आसान हो गया। क्या इस प्रक्रिया से चुनाव में पारदर्शिता आएगी? कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या इस प्रक्रिया से चुनाव में धांधली होने के संकेत नहीं मिल रहे हैं? जब मैं वोटिंग करने के लिए बूथ पर जाता हूं, सामने वोट देता हूं और स्लिप हमारे सामने निकलता है वीवीपैट में, तब मुझे विश्वास नहीं होता है, तब आरोप लग जाते हैं। और जब रिमोट से बटन दबाया जाएगा और पता नहीं कौन रिमोट से बटन दबा दे, इसकी क्या गारंटी? कोई गारंटी है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो क्या यह प्रक्रिया सही है? आपकी राय हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है। अगली अपडेट है, बड़ी पहल, कहीं से भी कर सकेंगे मतदान, घर लौटने की जरूरत नहीं, वही EVM के बारे में है। आप इससे कितना सहमत हैं? इस EVM machine पर आपको कितना विश्वास है? कमेंट बॉक्स में बताना। अगली अपडेट है junior Shikshak Bharti को लेकर। देखिए दोस्तों, जूनियर हाई स्कूल Shikshak Bharti के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले आपको बताया गया था कि जनवरी टू फरवरी, फरवरी के पहले इसमें प्रक्रियाएं आगे बढ़ने के संकेत नहीं मिल रहे। कब बताया गया था? तीन चार महीने पहले, और जो बताया गया वही हुआ। आप नए साल में प्रवेश करने वाले हैं, लेकिन जो धरना प्रदर्शन किया जा रहा है उसमें मांग क्या की जा रही है और अभ्यर्थियों का क्या कहना, इस विषय में आपको जानना जरूरी है। जूनियर हाई स्कूल में Shikshak Bharti के अभ्यर्थियों ने बृहस्पतिवार को प्रदर्शन किया। शिक्षा निदेशालय में प्रदर्शन कर अभ्यर्थियों ने भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ाने की मांग की। प्रदर्शन में शामिल अभ्यर्थियों का कहना है, पहले की तरह अब भी हम लोगों को गुमराह किया जा रहा है। हर बार अफसर यही आश्वासन देते हैं कि भर्ती प्रक्रिया में तेजी है, भर्ती प्रक्रिया में तेजी से काम चल रहा है, लेकिन जमीन स्तर पर ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। अभ्यर्थियों ने चेतावनी दी है कि जल्द कोई निर्णय नहीं हुआ तो अभ्यर्थी बड़े आंदोलन को बाध्य होंगे। आपको मालूम होना चाहिए, जब नेताजी गांव में वोट मांगने जाते हैं तो कहते हैं खड़ंजा बनवा देंगे, इन नाली तैयार करवा देंगे, इस सड़क बनवा देंगे, खड़ंजा लगेगा, पिच रोड लगेगा, आपके गांव में लाइन आ जाएगी, आपको शौचालय मिल जाएगा। लेकिन जब जीत जाते हैं तो नेताजी पाँच साल नजर नहीं आते हैं। तो ही स्थिति है, जिस तरह नेताजी लोगों को गुमराह कर रहे हैं उस तरह से पीएनपी गुमराह कर रहा है, अधिकारी गुमराह कर रहे हैं, ऐसा अभ्यर्थियों का कहना है। तो देखिए दोस्तों, नए साल के पहले इसमें कुछ होना होना नहीं है। और इस चैनल के माध्यम से चार महीने पहले बताया गया था, भविष्यवाणी की गई थी। इसे भविष्यवाणी मानिए क्योंकि जानकारी कलेक्ट करने के बाद मैं आप तक पहुंचाता हूं और प्रोसेस को समझता हूं तो बातें सही हो जाती हैं। इसलिए अभी आपको वेट करना पड़ेगा। नियुक्ति में तो आपको लंबा समय देना पड़ेगा, नियुक्ति अभी होने वाली नहीं है। अगली अपडेट है, आरक्षण से वंचित अभ्यर्थी सरकार के खिलाफ चलाएंगे अभियान। उनहत्तर हजार Shikshak Bharti का मामला आपको मालूम होगा, चाहे उनहत्तर हजार Shikshak Bharti देखिए, चाहे एडेड जूनियर हाई स्कूल Shikshak Bharti देखिए, चाहे अड़सठ हजार पाँच सौ Shikshak Bharti देखिए, चाहे एल टी ग्रेड देखिए, चाहे बी डी ओ देखिए, चाहे यूपीएसआई देखिए, कोई ऐसी भर्ती नहीं है जिसमें धांधली के आरोप ना लगे हों, पंद्रह पंद्रह लाख दस दस लाख के आरोप ना लगे हों। उनहत्तर हजार Shikshak Bharti में आरक्षण से वंचित ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों ने सरकार पर आरक्षण विरोधी होने का आरोप लगाया है।
अभ्यर्थियों ने आरक्षण बचाने के लिए सरकार के खिलाफ अभियान शुरू करने का ऐलान किया है। तो क्या इससे सरकार पर कोई इफेक्ट पड़ेगा? जब remote wali EVM machine बन रही है, लोग ऐसा बोल रहे हैं, जब से खबर आई है सामने, लोग कह रहे हैं कि remote wali EVM machine बन रही है तो कोई आंदोलन करो, कोई धरना करो, उससे कुछ इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है। ऐसा क्यों कह रहे हैं? अब उनके दिमाग में क्या चल रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आखिरकार लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि EVM अब वोटिंग मशीन जो है रिमोट से कनेक्ट हो गया तो आप चाहे धरना दो चाहे जो कुछ कर लो, जीतना तो उसी को है। तो आखिरकार इसका मतलब क्या है? आखिरकार क्या लोगों को EVM पर विश्वास नहीं है, मतदान प्रक्रिया पर विश्वास नहीं है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और क्या इस धरना प्रदर्शन से जो उनहत्तर हज़ार Shikshak Bharti वाले करने जा रहे हैं, क्या इससे सरकार पर कोई इफेक्ट पड़ेगा? मुझे तो नहीं लगता कुछ पड़ेगा। आगे कोई अपडेट मिलेगा तो जरूर दूंगा। आप लोग बताइए क्या इससे इफेक्ट पड़ेगा सरकार पर? आपकी राय हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है। यहाँ पर देखिए एक महत्वपूर्ण खबर, टाइम टेबल, यानी कि 15 फरवरी से स्टार्टिंग हो गया है। साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ CBSE की परीक्षाओं का कार्यक्रम जारी। CBSE ने गुरुवार को 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं का कार्यक्रम जारी कर दिया है। प्रमुख विषयों का कार्यक्रम इस प्रकार है। अगर आप इसे पूरा पढ़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर मेरे चले जाइए, टेलीग्राम पर जाइए, RCN news today search करिए, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ पर ज्वाइन होइए और इसे मैं पोस्ट कर दूंगा। अगर आप CBSE 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षा देने जा रहे हैं या आपके घर का कोई सदस्य है तो आप उसे दे सकते हैं। अगली अपडेट है यूजीसी नेट को लेकर। यूजीसी नेट 21 फरवरी से आयोजित होगी, जिसके संबंध में जानकारी दे दी गई है। ऑफिशियल जानकारी है, सहायक प्रोफेसर के रूप में नियुक्त मानदंडों के तहत राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यानी कि नेट का आयोजन 21 फरवरी से 10 मार्च 2023 तक होगा। एनटीए ने गुरुवार को यह जानकारी दी है। कंप्यूटर आधारित नेट तिरासी विषयों में आयोजित होगी। यूजीसी के अध्यक्ष ने कहा कि एनटीए को नेट परीक्षा आयोजित करने का दायित्व यूजीसी ने सौंपा है। एक और महत्वपूर्ण खबर देना चाहता हूं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के माता का देहांत हो गया है। माता माता होती है, माता से बढ़ के इस पृथ्वी पर कोई नहीं है। और मैं आपको बता दूं, 100 साल की आयु उन्होंने पूरी की है। आप सभी ईश्वर से कामना करें कि माता जी को भगवान के चरणों में जगह मिले और इनके लिए एक मिनट की हम लोग श्रद्धांजलि रखेंगे, उसके बाद आगे की खबर देंगे।
अगली खबर के बारे में बात करेंगे। अगली खबर है agriculture technical assistant भर्ती को लेकर और जूनियर असिस्टेंट भर्ती को लेकर। उससे पहले UPSSSC PET 2022 के रिजल्ट पर बात कर लेते हैं। दोस्तों, रिजल्ट 4 या 5 जनवरी तक कंप्लीट हो जाएगा। कब तक? 4 या 5 जनवरी 2023 तक रिजल्ट कंप्लीट हो जाएगा, इसकी सूचना प्राप्त हुई है। रिजल्ट कब आएगा? 15 जनवरी के आसपास, यानी कि थर्ड वीक जनवरी की मानकर चलिए आपका रिजल्ट आपके समक्ष होगा। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं, इस पीईटी रिजल्ट के बाद आपको दो भर्तियां कंफर्म देखने को मिलेंगी, तीन भर्तियां कंफर्म देखने को मिलेंगी। एक वीडियो भर्ती होगी, जूनियर असिस्टेंट भर्ती होगी, agriculture technical assistant भर्ती होगी। लेकिन दोस्तों जूनियर असिस्टेंट थोड़ा विलंब से आएगी और टेक्निकल असिस्टेंट यानी कि agriculture technical assistant और बीडीओ की भर्ती आपको समय से देखने को मिल जाएगी। जो भी भर्तियों का विज्ञापन आना होगा वह मार्च के बाद ही आएगा, इसकी संभावना जताई जा रही है। तो इसी प्रकार की अगर आपको खबर चाहिए, सही और सटीक चाहिए, तो इस चैनल के माध्यम से आपको दिया जाता है। आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। सही सटीक खबरों के लिए पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से आपको धन्यवाद।